हेलो दोस्तों, स्वागत आप सभी का आपके favourite YouTube channel Exam Tak Warriors पर। इससे पहले आप सभी ने देखा कि एडजेक्टिव किसे कहते हैं और एडजेक्टिव कितने प्रकार के होते हैं, सबके बारे में डिटेल से जाने थे। अब हम आज बात करने वाले हैं एडजेक्टिव के टाइप्स की। एडजेक्टिव कितने प्रकार के होते हैं, कल तीन मैंने आपको बताया था, जो इससे पहले आपको वीडियो प्रोवाइड हुआ था उसमें तीन टाइप्स के एडजेक्टिव को हम बता दिए थे, और आज जितने बचे हैं ना उन टाइप्स के एडजेक्टिव को ले-, लेते हैं। तो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करें, Ssc Mts, SSC CGL, phase 11, CHSL या किसी भी बोर्ड एग्जाम से पढ़, किसी भी स्कूल कॉलेज में पढ़ रहे हैं, अगर आप सभी के सब्जेक्ट में, आप सभी के सिलेबस में प्रोना ये एडजेक्टिव है तो ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। शुरू करते हैं हम। सबसे पहले आज जो कल तीन हो गया था ना, आज हम चौथे टाइप की तरफ आते हैं जो कि हमारा है डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव। जो चौथा टाइप हमारा है वो है descriptive adjective. Descriptive adjective, descriptive adjective का मतलब क्या होता है यहाँ पर हम देखने वाले हैं दोस्तों। डिस्क्रि-, जो ये डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव होता है ना, ये क्या करता है, किसी नाउन के गुण, या क्या करता है, यह किसी नाउन के या किसी नाउन के गुण को बताता है। क्या बताता है? गुण को बताता है, दोष को बताता है, उसके क्वालिटी को बताता है। क्या करता है? क्वालिटी को बताता है, रूप को बताता है, रंग को बताता है, आकार को बताता है। यानी कि कोई पूछ लिया कि डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव किसे कहते हैं तो हम क्या बताएंगे। तो दोस्तों बस इतना सा बात है कि यह किसी, जो यह डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव होता है ना, यह किसी नाउन के गुण को बताएगा, दोष को बताएगा, रूप को बताएगा, आकार को बताएगा, ईटीसी। ये सब क्या करता है, इनका काम यही होता है, इनके गुण दोष आकार को बताना। जैसे एग्जाम्पल हमने लिख दिया है, he is a tall student, he is a tall student, वह एक लंबा विद्यार्थी है। वह एक कैसा विद्यार्थी है? लंबा विद्यार्थी है। ही यहाँ पर दोस्तों सब्जेक्ट है, इज हमारा क्या है, वर्ब का फॉर्म है, वी बी फॉर्म है, ए हमारा क्या है, आर्टिकल है। स्टूडेंट के बारे में बता रहा है टाल, स्टूडेंट के बारे में कौन बता रहा है, टाल बता रहा है। तो टाल हमारा यहाँ पर क्या हो जाता है, एडजेक्टिव हो जाता है। और इसको बोलते हैं दोस्तों डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव। क्या बोलते हैं? Descriptive adjective. This is a red pen, this is a red pen, यह एक क्या है, काली कलम है, काला कलम है। रेड, सॉरी, रेड मतलब क्या होता है, लाल। रेड मतलब क्या होता है, लाल। यह एक लाल कलम है। तो यहाँ पे जो रेड, रेड जो हो रहा है ना, क्या हो रहा है, जो रेड हो रहा है वो किसका काम कर रहा है, वो डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव का काम कर रहा है। किसका काम कर रहा है, डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव का काम कर रहा है। चल लिख दिया, I have a I have a square flat, मेरे पास एक वर्गाकार फ्लैट है। मेरे पास क्या है? एक वर्गाकार फ्लैट है। तो मेरे पास एक वर्गाकार फ्लैट है, आई है तो हैव लगा हुआ है, सी रहता तो हैज रहता, ये सब चीज़ें जानते रहिए। तो जो यहाँ स्क्वायर है ना, यह फ्लैट के बारे में जानकारी दे रहा है। किसके बारे में जानकारी दे रहा है? इसके आकार के बारे में बता रहा है। तो इसलिए कौन सा एडजेक्टिव हो जाएगा? डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव हो जाएगा। तो कहने का मतलब यह है, जो डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव होता है ना, वह किसी नाम के गुण, दोष, रूप, रंग, आकार ईटीसी को क्या करता है? प्रदर्शित करता है। क्या करता है? प्रदर्शित करता है। आते हैं टाइप फाइव की तरफ, जिसको टाइप फाइव की बात करेंगे, न्यूमेरिकल एडजेक्टिव। ये इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन बनता है। क्या होता है? न्यूमेरिकल एडजेक्टिव। इसको या तो न्यूमेरिकल एडजेक्टिव भी बोलते हैं और इसको एक और एडजेक्टिव बोलते हैं, जिसके बारे में बता रहे हैं, एडजेक्टिव ऑफ नंबर। क्या बोलते हैं? एडजेक्टिव ऑफ नंबर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Adjective of number. Number का मतलब क्या होता है? नंबर का मतलब होता है दोस्तों संख्या। क्या होता है? संख्या। यह संख्या को शो करता है। किसको शो करता है? संख्या को। और ये दो प्रकार के होते हैं, एक होता है डिफिनिट, क्या होता है? डिफिनिट, और एक क्या होता है? इनडिफिनिट। क्या होता है? इनडिफिनिट। बात समझिएगा, यहां से क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है, जो न्यूमेरिकल एडजेक्टिव होता है ना, वह दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का। एक होता है डिफिनिट और एक होता है इनडिफिनिट। तो दोस्तों इनडिफिनिट में क्या क्या आता है? जैसे सेवरल हो गया, क्या हो गया? सेवरल हो गया, क्या हो गया? सेवरल हो गया, फ्यू हो गया, मेनी हो गया, क्या हो गया? मेनी हो गया, a great, a great, a great हो गया, गुड मेनी हो गया, क्या हो गया? गुड मेनी। ये सब जो वर्ड होते हैं ना, ये सब इनडिफिनिट में आते हैं। किस में आते हैं? इनडिफिनिट में। और डिफिनिट में क्या आता है वो चीज़ें, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर बात कर रहे हैं न्यूमेरिकल एडजेक्टिव की। किसकी बात कर रहे हैं? न्यूमेरिकल एडजेक्टिव की। तो न्यूमेरिकल एडजेक्टिव मतलब काउंटिंग में तो आएगा ही आएगा, ऐसा नाम ही तो पता चला न्यूमेरिकल एडजेक्टिव। तो जो न्यूमेरिकल एडजेक्टिव होता है वह दो प्रकार का होता है, एक होता है इनडिफिनिट, एक होता है डिफिनिट। सेवरल आ गया, फ्यू आ गया, मेनी आ गया, गुड मेनी आ गया, ये सब दोस्तों आते हैं इनडिफिनिट में। लेकिन डिफिनिट में आता है, डिफिनिट बेटा दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का? दो प्रकार का। एक होता है कार्डियल, क्या होता है? कार्डियल, और एक होता है ऑर्डियल। क्या होता है? ऑर्डियल। तो बेटा हम बात करें कार्डियल में, तो कार्डियल में जैसे मान लो कैसे कार, कार को गिन सकते हैं ना, कार को क्या कर सकते हैं? गिन सकते हैं। तो बेटा हम कार को गिन सकते हैं, तो वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, ये सब किसके तहत आएंगे? कार्डियल के तहत। और आरडीएल, आरडीएल मतलब क्या होता है? ऑर्डर। क्या होता है? ऑर्डर। जैसे फर्स्ट आ गया, सेकंड आ गया, थर्ड आ गया, ठीक। ये सब किसके तहत आते हैं? आरडीएल। कोई पूछ ले कार्डियल क्या है, जैसे कार को हम गिन सकते हैं, वी कैन काउंट कार, तो जो कार को गिन सकते हैं तो यह कार्डियल में आ जाएगा। और आरडीएल में फर्स्ट सेकंड थर्ड आर्डर के रूप में होता है। क्या होता है? आर्डर के रूप में होता है। जैसे हम एग्जाम्पल लिखेंगे, जैसे यहाँ तक दिख रहा है जी, दिख रहा है ये चीज़, जैसे ऑर्डर भी हम यहाँ पे लिखने वाले हैं, the first three rows, the first three rows, the first three rows. अब देखो बेटा, पहले आरडीएल आएगा और कार्डियल क्या होता है, बाद में आता है, ठीक है ना। पहले ऑर्डियल आएगा, ऑर्डियल आएगा, कार्डियल बाद में। तो ऑर्डियल में हम देखेंगे बेटा कि फर्स्ट आ चुका है, क्या आ चुका है? फर्स्ट आ चुका है, लेकिन थ्री बाद में आ रहा है। क्या आ रहा है? थ्री बाद में आ रहा है। और रोज मतलब क्या होता है? पंक्तियाँ। क्या होता है? पंक्तियाँ। तो यानी कि द फर्स्ट थ्री रोज, यानी कि पहली तीन पंक्तियाँ क्या होती हैं? पहली तीन पंक्तियाँ। अब आते हैं आप सभी के सामने चार और पाँच। अब छठवें और सातवें टाइप्स ऑफ एडजेक्टिव को हम देखते हैं और इसको इरेज करते हैं और छठवें और सातवें की तरफ आज पूरा इसके टाइप्स को कंप्लीट करेंगे और कल इसका बेहतरीन कंसेप्ट आप सभी के सामने लेकर मैं हाजिर रहूंगा। <clears throat> चलिए दोस्तों, आप सभी के सामने मैंने इरेज किया, दोबारा इसको लिखा। काफ़ी मेहनत लगता है दोस्तों वीडियो को शूट करने में, एडिट करने में, बनाने में, अपलोड करने में, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है, कम से कम लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, ठीक है ना। इतना ज़्यादा मेहनत आप सभी के लिए किया जा रहा है। तो जो डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव होता है ना, ये क्या करता है, जिस ऑब्जेक्ट का प्रयोग क्या करता है, जिस ऑब्जेक्ट का जो प्रयोग होता है ना, वाक्य में या तो दो या दो से अधिक वस्तुओं, दो वस्तुएं हैं या दो व्यक्ति हैं, उनमें से या तो प्रत्येक के लिए ये एक का या एक भी नहीं का बोध कराता है, तो उसको हम बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव। क्या बोलते हैं? Distributive adjective. जैसे ये वर्ड कहीं पर भी दिख जाए, ठीक, ई वाले वर्ड, कौन वाले वर्ड? ई वाले वर्ड और एन वाले वर्ड, क्या है, इसको बोल सकते हैं नी। क्या बोल सकते हैं? इसका ट्रिक हो सकता है नी। क्या हो सकता है? नी। एन से नाइदर, ई से आइदर, ई से ईच, ई से एवरी। तो नी से याद कर सकते हैं। नी वाले जो वर्ड होते हैं ना, वो डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? Distributive adjective. जैसे ईच बॉय हैज कम, प्रत्येक लड़का आ चुका है। एवरी बॉय हैज कम, प्रत्येक लड़का आ चुका है, यहाँ पर भी है। तो ईच लगे चाहे एवरी लगे, यहाँ पे काउंटिंग को शो कर रहा है, ठीक है ना। और every girl of this batch is intelligent, यानी कि इस बैच की सभी लड़कियां, इस बैच की सारी की सारी लड़कियां क्या है, इंटेलिजेंट अर्थात बुद्धिमान है। तो यहाँ पे जो ईच एवरी लग रहा है ना, यानी कि चाहे दो वस्तु रहेंगे चाहे दो व्यक्ति रहेंगे, उनमें से या तो एक का बोध कराएगा या दो, दो का बोध कराएगा, एक भी नहीं का बोध कराएगा। हमने यहाँ पूरा डिटेल में लिख दिया, ठीक है ना। या तो प्रत्येक का बोध कराएगा या तो एक का बोध कराएगा या एक भी नहीं का बोध कराएगा। तो यहाँ पर पता ये चल रहा है कि सारे के सारे क्या हैं, सिंगुलर दिखाई दे रहे हैं। क्या दिखाई दे रहे हैं? सिंगुलर दिखाई दे रहे हैं। क्या दिखाई दे रहे हैं? सिंगुलर दिखाना चाहिए। और एक बात और बता दे रहे हैं, इनके बाद तुरंत नाउन आना चाहिए। इनके बाद क्या आना चाहिए? तुरंत नाउन आना चाहिए। जैसे देखो, ईच के बाद बॉय नाउन है, एवरी के बाद बॉय नाउन है, एवरी के बाद गर्ल नाउन है। अगर नहीं आता है, ठीक है ना, अगर नहीं आता है तो ये हो जाएगा डिस्ट्रीब्यूटिव, ये प्रोनाउन हो जाएगा, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन हो जाएगा, ठीक है ना। अब इनके साथ सिंगुलर, सिंगुलर नाउन यूज किया जाता है, सिंगुलर नाउन और सिंगुलर वर्ब यूज किया जाता है। कहोगे सर वो कैसे? देखो बेटा, यहाँ बॉय सिंगुलर नाउन है, यहाँ भी बॉय सिंगुलर नाउन है और यहाँ पे गर्ल भी सिंगुलर नाउन है। और वर्ब की बात करेंगे, हैज, हैज और दिस, ये तीनों हमारे वर्ब हैं। क्या है? वर्ब है और तीनों ही सिंगुलर है। यानी कि डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव में सिंगुलर नाउन यूज होता है और सिंगुलर वर्ब यूज होता है। ठीक, बात करेंगे सतवें की, इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव की। किसकी बात करेंगे? इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव की। देखो बेटा, हमारा मतलब ये नहीं है कि सिर्फ पढ़ा देना, हमारा ये मतलब नहीं है कि आपको मैं पढ़ा कर चला जाऊं, आपके समझ में कुछ नहीं आए, लेकिन मेरा, मैं थ्योरी भी करवाता हूं, उसके बाद क्वेश्चन भी करवाता हूं, ताकि बच्चे के दिमाग में चीज़ें सेट रहें, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि पढ़ा के चले जाए, क-, समझ में कुछ नहीं आए, ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। अब जैसे यहाँ पर विच आ गया, क्या आ गया? विच आ गया, वाट आ गया, हु आ गया। अब देखो बेटा, इंट्रोगेटिव प्रोनाउन भी होता है और इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव भी होता है, तो दोनों में क्या अंतर है, मैं सब चीज़ें क्लियर कर रहा हूँ। वेन आ गया, क्या आ गया? वेन आ गया, हाउ आ गया। अब देखो ये सब वर्ड आते हैं, क्या होते हैं ये सब वर्ड आते हैं। जैसे who teaches you, who, who teaches you, तुम्हें कौन पढ़ाता है। हु टीचेज यू का मतलब क्या होता है? तुम्हें कौन पढ़ाता है। अब चीज़ों को क्लियर करेंगे। अब which, which, which is your house, which is your house, which is your house का मतलब होता है तुम्हारा घर कौन सा है। विच इज योर हाउस का मतलब होता है तुम्हारा घर कौन सा है। दोनों में डिफरेंस क्या है सर? दोनों में डिफरेंस ये है कि यहाँ हु के बाद नाउन आया हुआ है, यहाँ विच के बाद क्या आ चुका है, वर्ब का बी फॉर्म आ चुका है। तो हु टीचेज ये आप सभी के सामने हो जाएगा इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव का काम करेगा। किसका? इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव का काम करेगा। और विच के बाद इज आया हुआ है तो इंट्रोगेटिव प्रोनाउन का काम करेगा। यानी कि इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव तभी इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव होगा जब उसके बाद, जब उसके बाद नाउन आएगा। अगर नाउन नहीं आ रहा तो वह इंट्रोगेटिव प्रोनाउन में तब्दील हो जाता है। चीज़ें क्लियर हो रही होंगी, ठीक है ना। तो चलिए हम नेक्स्ट की तरफ आते हैं, पोजेसिव एडजेक्टिव की तरफ। किसके तरफ? पोजेसिव एडजेक्टिव, और ये टाइप नंबर एट की तरफ आते हैं।
टाइप नंबर एट की तरफ आते हैं, पोजेसिव एडजेक्टिव की तरफ। किसके तरफ? पोजेसिव एडजेक्टिव से वैसे नहीं लगता कि हमें, मुझे ये नहीं लगता है कि आप सभी को नहीं आता है। अगर आपने प्रोनाउन अच्छे से पढ़ा है तो पोजेसिव एडजेक्टिव आप सभी को आ जाएगा। जैसे आई का माई होता है, सी का हर होता है, ही का हिज होता है, दे का क्या होता है, देयर होता है, वी का क्या होता है, आवर होता है, यू का योर होता है, इट का इट्स होता है। ये सब किसके तहत आते हैं? पोजेसिव एडजेक्टिव के तहत आते हैं। किसके तहत आते हैं दोस्तों? पोजेसिव एडजेक्टिव के तरफ आते हैं। अगर ये सब वर्ड आप सभी को कहीं भी दिखाई दे दिया ना, तुरंत क्लिक, क्लिक कर सकता है माइंड में कि सर ये पोजेसिव एडजेक्टिव है। जैसे this is my pen, this is my pen, यह मेरी कलम है, यह मेरी कलम। देखो माई आया कि नहीं है सर? एकदम माई आया हुआ है, माई आया। लिखेंगे this is, this is his, his copy, this is his copy, यह उसका क्या है, कॉपी है। तो यहाँ पर हिज आ गया। तो जब ये सब वर्ड कहीं पर भी दिखाई दे दिया पोजेसिव एडजेक्टिव का, तो अगर ये सब वर्ड कहीं पर भी दिखाई दे दिया पोजेसिव एडजेक्टिव का, तो उसको हम क्या बोलेंगे? पोजेसिव एडजेक्टिव बोलेंगे। क्या बोलेंगे? पोजेसिव एडजेक्टिव बोलेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं type number nine. Type number nine important है, emphasize, emphasizing, E M P H A S I Z I N G adjective. Emphasizing adjective में क्या होता है, ये जो एडजेक्टिव होता है ना, यह किसी नाउन पर जोर डालता है। क्या करता है? यह ये जो शब्द होता है ना, यह नाउन पर जोर डालता है और उसके बारे में बताता है कि वही वो चीज़ है। जैसे कहता है यह वही लड़का जिसको मैंने देखा था, जोर डालकर बताया जा रहा है, ठीक है ना। जब चीज़ें जोर डालकर बताई जाएं तो किस, किस एडजेक्टिव के तहत आ जाती हैं? एम्फेसाइजिंग एडजेक्टिव के तहत आ, आ जाती हैं। और इसमें एक ट्रिक बता दे रहे हैं, क्या बता दे रहे हैं? ट्रिक। अधिकतर ओन का प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होता है? ओन का। जब आप देखेंगे ओन का प्रयोग हुआ, किसका प्रयोग हुआ है? ओन का, तो तुरंत समझ जाएंगे एम्फेसाइजिंग एडजेक्टिव यहाँ पर मौजूद है। कौन pronoun? Emphasize. I saw him, I saw him, जैसे यहाँ पे लिखा आई सा हिम, मैंने उसे देखा। I saw with my own eyes, with my own eyes. यहाँ पे देखो ट्रिक के साथ भी चीज़ों को रिलेट करो, ठीक है ना। चीज़ों को अच्छे तरीके से समझने का प्रयास आप करेंगे तो ही ज़्यादा बेहतर होगा, याद करने से नहीं कुछ होता है, आराम से समझने की जरूरत है। ओन आया हुआ कि नहीं आया हुआ है? कहेंगे सर ओन तो आया हुआ है। तो बेटा जब ओन आया हुआ है तो सिंपली आप एम्फेसाइजिंग के साथ चले जाइए। आई सा हिम, आई सब्जेक्ट है, सा पास्ट इंडिफिनिट में है, हिम इसका ऑब्जेक्ट है, ठीक। आई का ऑब्जेक्ट क्या है? हिम है।
With my own eyes, I के साथ पोजेसिव एडजेक्टिव माई लगा हुआ है, ओन आइज। तो बेटा यानी कि मैंने उसको अपनी आंखों से देखा, एकदम क्लियर कर रहा है, ये नहीं कि मैंने देखा, मैंने उसको अपनी आंखों से देखा। तो ज़्यादातर प्रेशर दिया जा रहा कि मैंने उसको देखा ही देखा था, तो मैंने उसको अपनी आंखों से देखा। तो कौन एडजेक्टिव हो जाता है? Emphasising adjective. This is, this is her own pen, यह उसका अपना कलम है, यह उसका अपना कलम। यहाँ पे this is her pen तो सिंपल ही है यार, this is her pen इसमें सिंपल है, या उसका कलम है, लेकिन ओन का यूज करने से this is her own pen, यह उसका अपना ही पेन है, यानी कि ये उस कलम के बारे में यहाँ पे ज़्यादा चीज़ें कर रहा है, ठीक है ना। I saw Sarika with my own eyes, I saw Sarika with my own eyes. यहाँ पे कह रहा है आई सा सारिका, मैंने सारिका को देखा, विथ my own eyes, मैंने सारिका को अपनी आंखों से देखा, ठीक है ना, मैंने सारिका को अपनी आंखों से देखा। यहाँ पर भी जोर डाला जा रहा है, तो जब सेंटेंस में जोर डाला जा रहा है, अधिकतर इस सेंटेंस में देखेंगे 90% तो ट्रिक यही काम कर रहा है कि ओन का प्रयोग किया जाता है। <coughs> किसका प्रयोग किया जाता है? ओन का। तो जब आप देखें कि ओन का प्रयोग अधिक हुआ है तो इम्फेसाइजिंग यहाँ पर ये एडजेक्टिव हो जाएगा। एक और दसवें नंबर का होता है एक्सक्लेमेटरी एडजेक्टिव। कौन सा? एक्सक्लेमेटरी एडजेक्टिव। थोड़ा सा बता देते हैं एक्सक्लेमेटरी एडजेक्टिव के बारे में। तो जो एक्सक्लेमेटरी एडजेक्टिव होता है हृदय के भाव की विशेषता बताता है। क्या करता है ये? क्या करता है? हृदय के भाव की विशेषता बताता है, विशेषता बताता है। यह क्या करता है? हृदय के भाव की विशेषता बताता है। What a beautiful flower it is, what a beautiful flower, beautiful flower it is, यानी कि कितना सुंदर फूल है, क्या है। और यहाँ पे लास्ट में ये वाला साइन लगेगा, ठीक है ना। तो जब आप देखें कि ये वाला साइन यूज हुआ है और यहाँ पे ब्यूटीफुल क्या है, what a beautiful flower it is, क्या सुंदर, क्या सुंदर। यहाँ देखो जो वाट लगा हुआ है ना, देखो वाट लगा हुआ है, तो चलो पाँच मिनट, इंट्रोगेटिव प्रोनाउन के तहत भी आते हैं, ठीक, लेकिन यहाँ पे ये वाला साइन दे रखा है, ये वाला साइन दे रखा है, तो इसलिए what a beautiful flower it, कितना अच्छा सुंदर है, क्या सुंदर फूल है। What a fine day, अगर लिख दिया what a fine day, what a fine day, ये वाला मार्क आ गया। तो जब आप ये वाला मार्क देखें तुरंत आपके सामने क्लिक करना चाहिए कि सर ये एक्सक्लेमेटरी एडजेक्टिव है। कौन एडजेक्टिव है? एक्सक्लेमेटरी एडजेक्टिव है। तो आज हमने आप सभी को पूरा पढ़ा दिया, कितने टाइप, दस टाइप का मैंने बता दिया। एग्जाम में अगर आप एग्जाम देखिए, कोई भी टीजीटी का एग्जाम देते हैं, पीजीटी का एग्जाम देते हैं, जो टीचिंग एग्जाम्स होते हैं ना, उनमें टाइप से क्वेश्चन पूछ लेता है, टाइप से क्वेश्चन पूछ लेता है। तो अगर उन एग्जाम की तैयारी करें तो काफ़ी क्लास बेनिफिशियल है। और उसके साथ अगर नहीं भी तैयारी करा तो कल मैं आप सभी को डिग्री पढ़ाने वाला हूँ। क्या पढ़ाने वाला हूँ? डिग्री। तो डिग्री वाला क्लास देखिए, काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो चलिए दोस्तों, हम यहीं पर वीडियो को एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो लास्ट तक देखिए, नोट बनाइए, रिवीजन करिए, तब जाकर इंग्लिश मजबूत हो जाएगा। इंग्लिश में डरना वरना नहीं चाहिए, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। डरने की क्या बात है, जब आपके साथ हम है, कोई दिक्कत नहीं है। आराम से इंग्लिश को मजबूत बनाएंगे। प्लेलिस्ट में सारी वीडियोस हैं, जाके सारी वीडियोस को देखिए। नाउन पूरा खत्म किया, प्रोनाउन कंप्लीट किया, एडजेक्टिव की बारी दो से तीन पार्ट में एडजेक्टिव भी कंप्लीट करूंगा। काफ़ी ज़्यादा मेहनत किया जा रहा है, तो उम्मीद करता हूँ आप अच्छे तरीके से चीज़ों को समझ रहे होंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।